एपल जोन रामगड द्वारा उत्पादित विभिन नहर्बो में से सेज एक मुख्य हफ्स है इस सेज के हेल्थ बेनेफिटों के लिए आप एपल जोन रामगड के माध्यम से बनाएगे इस वीडियो में बने रहें आज चर्चा करेंगे सेज के बारे में आप देखे होंगे मेरे हाथ में यह है सेज का प्लांट और इतके पहले आप सभी को मेरा साधर नमस्कार आप सबी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चेनल एपल जोन रामगड में इस सुन्दर से हरवर गार्डन के माध्यम से मैं आपको आज बताती हूँ सेज के बारे में आईए आपको लेचलती हूँ सेज के खेत में जहां पर हमने लार्जी स्केल पर शेज लगा रखी है बीच साजा करती हूँ आईए आपको लेचलती हूँ सेज प्लांट और सेज की खेती के चेकी जाती है वह आपको दिखाने लेचलती हूँ जी हाँ साथियों यह है सेज और इसका साइन्टिफिक नेव है साल्विया ओफिशनेरलिस और इसके उपर से बिल्यू कलर का फूल आता है और यह पत्ते खाने अन्नी चीजों में चाई इस तरह से खाने चाई इन चीजों में यूज की जाती है जी हाँ साथियों सेज का उपयोग एक महत्तपूर्ण जड़ी बूटी के रूप में किया जाता है और इसके कई प्रकार के हेल्थ बेनेफिट है आओ आपसे चप्चा करते हैं सेज के बारे में विस्तार पूरुद इसके क्या-क्या हेल्थ बेनेफिट है इसका उपयोग याददास्त को बढ़ाने में किया जाता है क्योंकि आजकर लोग मुबाइल इन चीजों के नजदीक रहने से बच्चों में भूलने की आदक पड़ जाती है इसको दूर करने में सहायक होता है और मोनोपोज के लक्षणों को कम करता है टैंसर जैसी विमारी को दूर करता ह सब्सक्राइब पाया जाता है अज पर heart विक्सेटा शुभाज को कम करने लिए कई परकार की दवाइयां केशर करने में सहायक होता है और कैंसर जैसी विमारियों में या सब्सक्राइब या और इनसे क्या-क्या हैसे बेने फिखे इन तोपिकों के बारे में मैं विश्तार पुर्वा आप लोगों के भी अपने विचारों को साजा करती हूँ जी हां साथियों सेज याददास्त बढ़ाने के लिए एक परभावी अर्क के रूप में काम करता है सेज अर्क एक अच्छी हर्व दवा के रूप में काम करता है या मस्तिस्क को परभायत करने वाले विकारों को दूर करता है और डिप्रेशन और अने अने को बिमारियां जो मस्तिस्क से समंधित होती हैं उनसे छोटकारा दिलाता है भूलने से समंदिग विमारियों को दूर करता है इसमें मौजूद एंटी ऑक्सिडेंट एंटी बेक्टरियल गुण पाये जाते हैं और यह एक फ्री रेडिकल्स को खत्म करने का भी काम करता है सारीक समस्याओं का सामना करना पड़ता है इतना ही नहीं इसमें मौट को बेहत्तर करने का गुड़ भी मौजूद रहता है इसलिए सेज को मन सांत करने वाली दवा के रूप में यूज़ कर सकते हैं इसके अर्क को हम खाने में सेज को डालने से और इसका अर्क लेने से और इ यह फाइबर पाचन किरिया को भीरे कर देता है और भोजन पचाने में सायक है और जिससे मोटापा कम होता है क्योंकि आज के टाइम में परतेग बेखती मोटापे का सिकार हो रहा है और वह सेज का उप्योग मोनोपोस के दोरान भी किया जाता है इस दोरान सेज का उप्योग करने से इसने राहत मिलती है और इसको नियंटरी किया जा सकता है और मोनोपोस के दोरान होने दर्द को कम किया जा सकता है कलिस्ट्रोल सेज में एंटि आक्सिडेंट गुड़ पाये जाते हैं जो कलिस्ट्रोल में फैदे मंद होते हैं साथ ही इसके उपयोग से लिपिट प्रोफाइल में सुधार होने के साथ एडियल यानि अच्छे कलिस्ट्रोल का इस तर्विहत्तर होता है इसके लिए आप सेज की चाय का सेवन कर सकते हैं यह रोगों से बचाने और धम्नियों में फ्लाक के जमाओं को रोपने में सायग होता है देखा जाए तो यह रिद्दय स्वास्त के लिए भी उपयोगी हो सक इसलिए सेज का उपयोग स्वास्त के लिए बहुत ही लापकारी है सेज ओरल हेल्ट में भी सायग है यहां मुह और दातों को सस्ते रखता है क्योंकि इसमें बैक्रिशाइट गुण पाया जाता है जो बैक्रियाओं को रोखने में मदद करता है और इसी के साथ सेज गले की ख्रास को भी कम करता है शेज के तेल का एंटिबायोटिक परभाव में करई बैक्रिया को कम करने में मदद करते हैं और इस देल के उपयोग से कई परकार की बिमारियों में राहत मिलती है इसलिए इस तेल में यह तेल हमारे स्वास्त के लिए कई परकार से लापकारी है से तोचा को भी स्वस्त रखता है एक सोथ के अमशार एंटी ऑक्षिडेंट गुण फिरी रेडिकल्स को खत्म कर देता है से तोचा को सब्स रखने में मदद करता है और सेज में एंटी बैक्टेरियल गुण पाए जाते हैं एंटी इंफिरी में एंटी गुण पाए जाते हैं और एंटी बैक्टेरियल गुण पाए जाते हैं इसलिए ऐसा माना जाता है कि सेज का तेल तुचा को लाब पहुचाता है और इन समिष्याओं से छुटकारा देता है। सेज कैंसर में भी रापकारी है, सेज को हम कई परकार से अपने आहर में समलित कर सकते हैं और इसके हम कैंसर जैसी धातक बिमारी से अपने को बचा सकते हैं, सेज के तेल में एंटी कैंसर बुड़ पाया जाता है, जिससे कैंसर की बिमारी को कम किया जा सकता है और इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करती हूँ, आसा करती हूँ कि आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी, एक पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सबस्क्राइब करें और दोस्तों में सियर करें, मिलते हैं अगले नए वीडियो में नई अक्टिविटी और नई जानकारीों के साथ तब तक के लिए धन्यवाद।